Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर आज का होने वाला है। हम इसमें डिस्कस करने जा रहे हैं MCQs Indian Constitution के। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं। इसमें हम कवर करेंगे हमारा जो बेसिक फीचर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, इसका जो स्टार्टिंग इंट्रोडक्शन के जो फैक्ट्स हैं जो मैंने आपको नोट्स दिए थे, एंड प्रियम्बल। तो बेसिकली जो हमारे लेक्चर 1 टू लेक्चर 4 मेरी चैनल पे, अ, कवर्ड है, उस उन लेक्चर्स का ये एमसीक्यू है। ठीक है, तो ये उनके लिए तो बेनिफिशियल है ही जो, अ, मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, रेगुलर वॉचर्स हैं मेरी चैनल के, एंड जिन्होंने मेरे वीडियोस अभी तक नहीं देखे हैं, ये उनके लिए भी बेनिफिशियल होगा क्योंकि काफ़ी फैक्ट्स एंड काफ़ी कॉन्सेप्ट जो हैं आपके इसमें क्लियर हो जाएंगे। But I would still suggest कि आप मेरे वीडियोस देखें और, अ, जो पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे अपलोड करती हूँ, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उन पीडीएफ से आप वो वीडियोस जो है मेरे वो रिवाइज कर सकते हैं, या आप मेरे वीडियो से डायरेक्टली अपने हैंड रिटन नोट्स भी बना सकते हैं। ठीक है, तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम स्टार्ट करते हैं एमसीक्यूज। लेकिन उससे पहले do like, share and subscribe to this channel, and मुझे कमेंट से बताएं आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं, एंड कमेंट सेक्शन में नीचे बताएं कि आपने कितने मार्क्स स्कोर किए हैं आउट ऑफ 30। ठीक है, तो this is me Qurat Malik and ये मेरी यूट्यूब चैनल है करंट Crunch, जिसको आपको सब्सक्राइब करना है। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो क्वेश्चंस पहले इजी होंगे, फैक्चुअल बेस्ड होंगे, धीरे धीरे इनकी इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसको पहली बार किसने रेकमेंड किया था? ठीक, तो किसने रेकमेंड किया था? आप पॉज करके पहले आंसर कर सकते हो या एटलीस्ट कुछ सेकंड दे सकते हो सोचने के लिए, उसके लिए आपको वीडियो पॉज करना होगा। तो हमने August proposal, Cripps mission, Wavell plan, ये सारी चीज़ें नहीं पढ़ी, ये हमें हिस्ट्री में पढ़नी है। तो बेसिकली हुआ क्या था, फाइनली इंडिपेंडेंस से पहले कोई कमिटीज़ बनी थी जो कोई प्लान प्रपोजल लेके आए थे इंडिया के लिए कि आपको किस लाइंस पे इंडिपेंडेंस चाहिए, कि क्या आपको, अ, इंडिया एंड पाकिस्तान अलग करना है, ठीक है, या आप एक ही कंट्री रहना चाहोगे इंडिया अंडर ब्रिटिश रूल, या आप अपना कॉन्स्टिट्यूशन खुद ड्राफ्ट करोगे। ठीक है, तो ऐसे का सारी काफ़ी, अ, चीज़ें लेके डिफरेंट कमिटीज प्रपोजल्स लेके आए थे। उसी में जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने का प्रपोजल था, जिसने क्या किया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने, बेसिकली एक कमिटी थी जो ड्राफ्ट, जिसने ड्राफ्ट किया आपका कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, तो ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी ये किसने रेकमेंड की थी? कैबिनेट मिशन प्लान ने। ठीक है, objective resolution put forward by Jawaharlal Nehru was adopted on. अब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या होता है, ये मैंने आपको कहा, इसको हम बोलते हैं प्रीकर्सर टू हमारा प्रियम्बल। तो प्रियम्बल से पहले क्या हुआ था, प्रियम्बल बनने से पहले थोड़ी बहुत एक झलक दिखाई थी जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू ने उन्होंने क्या किया था, एक उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था ऐसा आप डॉक्यूमेंट या रेजोल्यूशन प्लान बोलो, अब जिसको नाम दिया था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जिसमें वैसी बातें मेंशन थी जो कल को बाद में मॉडिफाई होके आपका प्रियम्बल बनी थी। अब जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है इसके साथ आपको दो डेट्स याद रखनी है। एक तो कि ये कब इंट्रोड्यूस हुआ था।
एंड सेकेंडली इसको कब अडॉप्ट किया गया था। दो डेट्स याद रखनी है, ठीक है। ऐसा ना हो आप क्वेश्चन जल्दी जल्दी पढ़ो, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है तो इट वाज पुट फॉरवर्ड जवाहरलाल नेहरू ने कब, 13 दिसंबर 1946, क्योंकि 13 दिसंबर 1946 को इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन इसको अडॉप्ट किया गया था 22 जनवरी 1947। तो ये दो डेट्स आप क्या करोगे, याद रखोगे, ठीक है। एंड आपको इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में इंडिया को बताया गया था कि इंडिपेंडेंट है, सॉवरेन है एंड रिपब्लिक है। तो आईएसआर करके आप इसको शॉर्ट में याद रख सकते हो, Indian independent, sovereign and republic, ठीक है। तो आगे चलते हैं। Constitution day in India is celebrated on, तो इसका आंसर क्या होगा? आपको साथ साथ आंसर भी करते जाना है, तो आप मेरा वीडियो पॉज करके क्वेश्चन पढ़ने के बाद वीडियो पॉज करो एंड आंसर करो, फिर उसका सोल्यूशन सुनो। 26 नवंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन डे, ठीक है। 26 जनवरी आपका रिपब्लिक डे होता है एंड दिस यू नो ये आपका इंडिपेंडेंस डे। अब इस दिन हम क्यों करते हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारा आगे और एक क्वेश्चन है, तो मैं यहाँ इसकी एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगी। Who was the chairman of drafting committee? ये कौन सी ड्राफ्टिंग कमेटी है जिसने ड्राफ्ट किया था आपका कॉन्स्टिट्यूशन, और वो कौन थे? Doctor B R Ambedkar. इसके साथ और क्या रिलेटेड फैक्ट्स हैं कि कितने सेशन, कितने ईयर में कंप्लीट हुआ था? 2 इयर्स में, 11 मंथ्स एंड 18 डेज के टाइम पीरियड में कंप्लीट हुआ था। वो ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन को 118 डेज के लिए कंसिडर किया था, ठीक। एंड 60 कंट्रीज जो हैं उनको, उनके कॉन्स्टिट्यूशन को क्या किया था पहले, देखा गया था हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाने से पहले, क्योंकि काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने बोरो की हैं बाकी कंट्रीज से, इसके रिलेटेड भी आगे क्वेश्चंस हैं, ठीक। एंड कितना अ, हमारा खर्चा हुआ था, कितना इनकर किया था, कितने लाख, 64 लैक्स। और इतना टाइम पीरियड जो है कॉन्स्टिट्यूशन लगा, अ, बनाने में लगा था, ये कितने सेशंस में कंप्लीट हुआ था, 11 सेशंस में। तो ये सारा जो फैक्ट है वो मेरे नोट्स में मेंशन्ड है, जो मैंने आपको, जहाँ से मैंने आपको पढ़ाया है और जो टेलीग्राम पे मैं अपलोड कर दूंगी। तो इसीलिए मैं आपको कहती हूँ टेलीग्राम लिंक आप ज़रूरी, अ, जो है वो देख के वो ग्रुप ज्वाइन करें। Match the committees with their chairman. Union power committee Jawaharlal Nehru, union constitution committee again Jawaharlal Nehru, drafting committee हमने अभी देखा B R Ambedkar, advisory committee on fundamental rights this is your Sardar Patel, and procedure committee is Rajendra Prasad. तो ऐसे करके याद रख सकते हो, P for procedure, P for Prasad, ठीक। फंडामेंटल राइट्स में ऐसे करके याद रख सकते हो। फंडामेंटल राइट यू नो, अगर आपको कुछ भी नहीं पता होगा इसके बारे में, इंडिया के बारे में आपको इतना पता है कि रिलीजन फ्रीडम यहाँ पे है सब रिलीजन्स के लिए, तो रिलीजन से कहीं से आप रिलेट करो सिख, सिख से रिलेट करो सरदार, तो आपको क्लिक करेगा जहाँ फंडामेंटल राइट की एडवाइजरी कमेटी है वहां पे नाम सरदार पटेल है। ऑल्दो सिख नहीं थे, इनको लकब दिया गया था, वो हम हिस्ट्री में पढ़ेंगे।
अब ये वो क्वेश्चन है जिसके बारे में मैं बोल रही थी, the constitution of India came into force on, ठीक है। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से भी आपको दो डेट्स याद रखनी है। एक हुआ कि इसको कब अडॉप्ट किया गया था, सेकेंडली ये कब फोर्स में लाया गया था, that mean कब एप्लीकेशन हुई थी इसी को, इसको कब हमने अप्लाई करना शुरू किया था। तो अडॉप्ट हमने किया था इसको 26 नवंबर 1949 में, जिस इसीलिए हम इस दिन क्या मनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन डे। एंड 26 जनवरी 1950 को इसको फोर्स में लाया था। It came into force on 26 जनवरी। इसमें कंफ्यूज नहीं होना आपको। एक ट्रिक है याद रखने की, अडॉप्ट हम कोई भी चीज़ पहले करेंगे ना, पहले हम उसको अपनाएँगे, बाद में उसमें कुछ मॉडिफिकेशंस, कुछ चेंज करना, कुछ एडिशन सब्ट्रैक्शन करने के बाद उसको हम फोर्स में लेके आएँगे। तो याद रख लेना, अडॉप्शन पहले है, फोर्स बाद में है। एंड डेट कौन सी पहले आएगी फिर अडॉप्शन की, 26 नवंबर 1949 वाली, तो वो अडॉप्शन हो गई। फोर्स आपका बाद में हो जाएगा, तो बाद वाली डेट कौन सी है, 1950 वाली, 26 जनवरी। अब मैंने आपको वीडियोस में बताया था 26 जनवरी क्यों हमने चूज किया था, क्योंकि 26 जनवरी 1930 को लाहौर सेशन ऑफ कांग्रेस हुआ था और उसमें इन्होंने कहा था कि हमें पूर्ण स्वराज दे दो। उससे पहले स्वराज की का डिमांड करते थे, ठीक है। पूर्ण स्वराज में क्या था, ये बोलते थे कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस दे दो। उससे पहले ये बोलते थे अच्छा ठीक है, आपको कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं देनी हमें, तो आप क्या कर सकते हो, हमें सेल्फ रूल दे सकते हो अंडर ब्रिटिश। लेकिन पूर्ण स्वराज मांगने के बाद, डिमांड करने के बाद इनका था कि नहीं, हमें सेल्फ रूल नहीं चाहिए, आप यहाँ से निकल जाओ एंड हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस दे दो। इसी रीजन की वजह से 26 जनवरी को चूज किया गया था आपका कॉन्स्टिट्यूशन फोर्स में लाने का दिन। आगे चलते हैं। Which of the following are incorrect, ठीक है, तो हमें देखना है इसमें से इनकरेक्ट कौन से हैं। तो जो कीवर्ड है क्वेश्चन का वो हमेशा एग्जाम में देख लेना, करेक्ट लिखा है, इनकरेक्ट लिखा है, येस लिखा है, नो लिखा है, ठीक है, रॉन्ग, करेक्ट, ये सारे वर्ड्स देखना क्योंकि ये आपका क्वेश्चन ही सारा चेंज कर देंगे। अब देखते हैं कौन कौन से शेड्यूल्स यहाँ पे गलत मार्क्ड है। एट्थ शेड्यूल को लिखा गया है allocation of seats in Rajya Sabha, क्या ये करेक्ट है? नो। एट्थ शेड्यूल किसके बारे में आपका, twenty second, twenty two official languages जो है कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन, वो किसमें गिवन है, एट्थ शेड्यूल में, ठीक। And allocation of seats in Rajya Sabha, ये कौन सा शेड्यूल है, शेड्यूल 4। तो फोर्थ शेड्यूल क्या कहता है आपका, division of power between union and states, ये भी गलत है। फोर्थ शेड्यूल मैंने कहा allocation of seats in Rajya Sabha हो गया, तो डिवीजन ऑफ पावर ये कौन कहता है, seventh schedule. Tenth schedule oath and affirmation गलत है ये भी। तो टेंथ शेड्यूल मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था। टेंथ शेड्यूल हम किसके बारे में कहते हैं, टेंथ शेड्यूल आपको बोलता है एंटी डिफेक्शन, ठीक है, इसमें प्रोविजंस हैं disqualification on the grounds of defection, वो टेंथ शेड्यूल है।
और वो किस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से लाया था? Fifty second constitution amendment act से। मैंने कहा था आपको फिफ्टी सेकेंड नाम याद रख सकते हो आप, फिफ्टी टू फाइव टू ज़ा टेन, तो टेंथ शेड्यूल, ठीक है। तो फाइव टू ज़ा टेन अगर आपको ये आता है, डिफेक्शन आपको याद रखना है टेंथ शेड्यूल है। फिर टेंथ से अगर आपको कोई क्वेश्चन आ जाता है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का तो वो आपको क्लिक करना चाहिए, वो fifty second constitution amendment act nineteen eighty five था, ठीक है। ओथ एंड एफर्मेशन, ये कौन सा शेड्यूल है आपका? ये आपका शेड्यूल नंबर थ्री है, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी गलत लिखा हुआ है। एंड टेंथ शेड्यूल पंचायत से ये भी रॉन्ग है। पंचायत किस शेड्यूल में आता है आपका? इलेवेंथ शेड्यूल में। ट्वेल्थ, ट्वेल्थ शेड्यूल आपका किससे रिलेटेड है? आपकी अर्बन लोकल बॉडी से, that is your municipalities. तो ये सारे शेड्यूल जो यहाँ पे गलत हैं, तो आंसर क्या होगा इसका? ऑल ऑफ द अबव। लेकिन इससे आपका क्या हुआ, शेड्यूल्स रिवाइज हो गए आपके ऑलमोस्ट। आपके कितने शेड्यूल्स हैं? ट्वेल्व। अब हमारे कितने बचे? फर्स्ट शेड्यूल डिस्कस नहीं किया, वो नेम्स ऑफ उसमें आते हैं स्टेट्स, ठीक है। तो सेकंड शेड्यूल में क्या मेंशन था आपका? प्रिविलेजेस एंड अलाउंसेस वगैरह, सैलरीज। फिफ्थ शेड्यूल में क्या था? एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल, किनका? शेड्यूल एरियाज का, शेड्यूल ट्राइब्स का, वो आपका फिफ्थ शेड्यूल था। फोर्थ हमने किया, फिफ्थ। सिक्स्थ क्या था आपका? यही एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल कहाँ कहाँ पे, मैंने कहा था ए टी एम एम करके याद रख सकते हो आपका, आसाम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम, ठीक है। फिर आता है आपका नाइन्थ शेड्यूल, वो किससे रिलेटेड है? आपके लैंड रिफॉर्म से। टेंथ शेड्यूल हो गया आपका एंटी डिफेक्शन, ठीक। इलेवेंथ हो गया आपका पंचायत का, and twelfth schedule is related to your urban local bodies, that is your municipal corporation, ठीक है। तो इलेवेंथ शेड्यूल जो है उसका क्या अमेंडमेंट एक्ट था? Seventy third constitutional amendment act nineteen ninety two. And जो आपका ट्वेल्थ ट्वेल्थ शेड्यूल है urban local bodies, that is municipal corporation, उसका क्या अमेंडमेंट एक्ट है? Seventy four constitution amendment act nineteen ninety two, ठीक है। टेंथ शेड्यूल का क्या एक्ट है? Fifty second constitution amendment act nineteen eighty five. And आपका नाइन्थ शेड्यूल जो है which is your land reforms, उसका क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है? फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951, ठीक है। तो ये सारा आपका टॉपिक यहाँ पे रिवाइज होता है दोबारा शेड्यूल्स वाला। तो आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि सारी स्टेटमेंट्स इसमें इनकरेक्ट है। The constitution of India borrowed the concept of fundamental rights from, तो कहाँ से लिया हमने फंडामेंटल राइट्स? मैंने आपको कहा, मैंने आपको वो पेज ही दे दिया था कि कितने सारे जगह से हमने क्या क्या चीज़ बोरो की है, वो याद करना डिफिकल्ट है, टाइम कंज्यूमिंग है। If you get time you can go through that कि क्या क्या बोरो किया है। अगर if you don't have time, at least जो आपके सिलेबस में मेंशन्ड है वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो फंडामेंटल राइट हमने कहाँ से लिया था? यूएस कॉन्स्टिट्यूशन से। आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से क्या हमने लिया है? DPSP, directive principles of state policy. French constitution ने क्या लिया? एक तो हमने रिपब्लिक वाला कॉन्सेप्ट यहाँ से लिया है, ठीक है, रिपब्लिक क्या होता है? आपका जो हेड ऑफ द स्टेट है वो कौन होते हैं? प्रेसिडेंट। वो हेड ऑफ द स्टेट जो है वो इलेक्टेड होगा एंड किसी भी जो ऑफिस है, कोई भी गवर्नमेंट बॉडी है, उसको कोई एक्स्ट्रा प्रिविलेजेस नहीं होंगे। That means कोई भी अगर चाहे उन ऑफिसर्स के लिए क्या कर सकता है, मेरिट बेसिस पे सिलेक्ट हो सकता है। ठीक है, ऑल दो प्रिविलेजेस एमपीज वगैरह को कुछ है वो इसका एक्सेप्शन आता है, यहाँ पे वो नहीं देखना है हमें, देखना है ऐसा कोई प्रिविलेज नहीं है कि किसी ऑफिस में हम सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप के लोगों को सिलेक्ट कर सकते हैं, वो ऑफिस सबके लिए ओपन होंगे। प्लस मेजरली क्या आता है रिपब्लिक का बोला जाता है, ये क्या होता है कि आपका जो हेड ऑफ द स्टेट है वो इलेक्टेड होता है। हेड ऑफ द गवर्नमेंट हम किसको बोलते हैं? आपके पीएम को, and head of state is your president. ठीक, अब फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से हमने रिपब्लिक का कॉन्सेप्ट लिया था, प्लस हमने इसीलिए थे कुछ आइडियल्स जैसे आपका लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी। ठीक, सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या लिया था? इससे हमने लिए थे फंडामेंटल ड्यूटीज, प्लस हमने क्या लिया था, मैंने आज चीजें आपको पढ़ाई हैं, आपको याद होनी चाहिए, आइडियल ऑफ जस्टिस जो आपके प्रियम्बल में मेंशन्ड है, उसमें आपकी इकोनॉमिक, सोशल, पॉलिटिकल तीनों काइंड्स ऑफ जस्टिस आती हैं। अब mark the correct ones. National flag को अडॉप्ट किया गया था ट्वेंटी सेकेंड जुलाई 1947, ये करेक्ट है। नेशनल एंथम को अडॉप्ट किया गया था ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 1950, ये भी करेक्ट है। एंड नेशनल सॉन्ग को अडॉप्ट किया गया था ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 1950, ये भी करेक्ट है। तो इसका आंसर होगा all of the above. Right to property is related to which constitutional amendment act? देखो लास्ट वीडियो में मैंने आपको कहा था कि जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है 1951, इसमें आपके प्रॉपर्टी रिलेटेड बात भी हुई थी, लेकिन ये बेसिकली लाया गया था स्पेसिफिकली लैंड रिफॉर्म्स के लिए। और जो राइट टू प्रॉपर्टी एक्ट है ये मेजरली आपका रिलेटेड है forty fourth constitutional amendment act 1978 से, क्योंकि इसी अमेंडमेंट एक्ट में क्या किया गया था, इसको फंडामेंटल राइट हटाया गया था राइट टू प्रॉपर्टी को, ठीक है, और इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट या लीगल राइट बनाया था अंडर आर्टिकल 300। ठीक, ये भी बात आप याद रख लोगे। Which of the following is the precursor to preamble? Preamble से पहले क्या लाया गया था ऐसी कोई चीज जिसमें आपको प्रियम्बल का थोड़ा बहुत झलक देखने को मिली थी? अगस्त प्रपोजल नो, ये आपके हिस्ट्री से रिलेटेड है। Preface of the Indian constitution, ये तो हम प्रियम्बल को ही बोलते हैं। फंडामेंटल राइट, ये आपके कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट थर्ड आता है, तो इसका आंसर क्या है? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जो हमने अभी डिस्कस किया। इसके साथ हमने क्या दो चीजें डिस्कस की, दो डेट्स, इसको कब इंट्रोड्यूस किया था एंड हमने कब इसको फाइनली अडॉप्ट किया था। तो इसको इंट्रोड्यूस कब किया था? Thirty first December 1946 and adopt किया था ट्वेंटी सेकेंड 1946, अडॉप्ट किया था ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 1947। तो ये दो डेट्स आप इसके साथ याद रख लोगे। ऐसे अगर देखो क्या होता है, आपने एक बारी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का क्वेश्चन पढ़ा, ठीक है, वो डेट्स आपने पढ़ी, अब दोबारा वो क्वेश्चन रिपीट हुआ तो वहां पे दिमाग में वापस लेके आओ सारी चीजें ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से रिलेटेड। ये नहीं कि आपको इसका आंसर पता है कि हाँ ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है तो हो गया। यहाँ पे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से रिलेटेड जो भी अब आपको की पॉइंट्स याद आएंगे वो याद लाने की कोशिश करो, वैसे ही करके आपका जो ये, अ, कॉन्स्टिट्यूशन है इसका रिविजन हो जाएगा। The Supreme Court recognized the concept of basic structure for the first time in which case? देखो इस क्वेश्चन में आपको थोड़ा बहुत सोचना है, सोचना भी आपको नहीं है, जिनको ज्यादा नहीं पता है उनको ज्यादा सोचना नहीं है, एंड I think वो इस क्वेश्चन के लिए ठीक रहेगा। देखो था क्या, जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसमें बेसिकली है क्या, जिससे it means कि बेसिक एसेंस जो है आपके कॉन्स्टिट्यूशन का वो खत्म नहीं होना चाहिए। जैसे आपको राइट टू लाइफ दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में अंडर आर्टिकल 21, वो एक बेसिक एसेंस है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो आपसे कोई नहीं ले सकता है। मतलब गवर्नमेंट ऐसा कोई लॉ नहीं ला सकती जिससे आपकी जान को खतरा हो, because you have been given the power of right to life and that is considered as the basic structure of constitution. अब ये जो बेसिक स्ट्रक्चर है ये कहीं पे कॉन्स्टिट्यूशन में पहले से मेंशन नहीं था, ये सुप्रीम कोर्ट ने आपको बताया, ठीक है। That means इसकी जो लिस्ट है कि क्या-क्या चीजें इंक्लूड होंगी बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, वो लिस्ट मॉडिफाई होती रहती है, वो टाइम टू टाइम उसमें नई नई चीजें ऐड करते हैं, इसलिए वो चीजें आपको याद नहीं करनी है कि क्या-क्या चीज बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में आएगी, ठीक है, पहली बात। सेकेंडली अब हम रिलेट करते हैं इससे कि ये आया कैसे था। अगर क्वेश्चन में आपको होगा कि इंट्रोड्यूस कहाँ हुआ था, तो इसको इंट्रोड्यूस किया था एक बहुत बड़े एडवोकेट ने जिनका नाम है एम के नाम्बियार, ठीक है। जब वो केस लड़ रहे थे, किस केस में, गोलकनाथ केस में, गोलकनाथ केस। तो जब वो आगे ये कर रहे थे अपना ये जो लॉयर्स आर्ग्यू करते हैं, उनके आर्ग्यूमेंट में उन्होंने इंट्रोड्यूस किया बेसिक स्ट्रक्चर, लेकिन वहां पे बेसिक स्ट्रक्चर पे इंपॉर्टेंस नहीं दी गई, लाइमलाइट नहीं थी, उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया, सिर्फ उन्होंने बेसिक स्ट्रक्चर बोला। तो टर्म जहां इंट्रोड्यूस हुई वो होगी गोलकनाथ केस में, ठीक है। अब जिनको पॉलिटी थोड़ा बहुत पता है और उनको पता है basic structure Kesavananda Bharati case से रिलेटेड है, वो मेरी बात सुन के जल्दी गूगल करने बैठ जाएंगे एंड गूगल पे वो हर जगह देखेंगे Kesavananda is related to basic structure. अगर आपको गूगल पे क्रॉस वेरीफाई करना है तो जो लॉ की वेबसाइट्स हैं वहां से आप वेरीफाई करना, ऐसे किसी रैंडम वेबसाइट से या किसी इंस्टीट्यूट की वेबसाइट से आप वेरीफाई नहीं करोगे, ठीक है। तो जो लॉ की रिलेटेड होंगी ऑफिशियल वेबसाइट्स वहां से आप ये देख सकते हो। तो इनको इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन में होगा एम्फेसाइज करना कि एम्फेसाइज कहाँ किया या उसको लाइमलाइट में कब लाया या उसको रिकॉग्निशन किस में मिली, तो वो उसको मिली केशवानंदा भारती केस में, ठीक है। सिर्फ इंट्रोडक्शन के इसमें केस में आप गोलकनाथ और एम के नाम्बियार लिख सकते हो। एम के नाम्बियार केस यहाँ पे नहीं लिखना है, केस का नाम गोलकनाथ था एंड इंट्रोड्यूस इनके मुंह से हुआ था, आर्ग्यूमेंट में इनने ये बात बोली थी, ठीक है। तो अगर सिर्फ हल्का सा इंट्रोडक्शन कहीं पे भी आपको पूछा जाए इंट्रोड्यूस कहाँ हुआ था, तो यहाँ हुआ था, लेकिन रिकॉग्नाइज, लाइमलाइट, एम्फेसाइज, इंपॉर्टेंस वो सारी केशवानंदा से रिलेटेड है। And there are high chances अगर क्वेश्चन आता भी है वो आपको इंट्रोडक्शन का नहीं पूछेंगे, वो आपको रिकॉग्निशन का ही पूछेंगे, ठीक है।
क्योंकि मेजरली यही बिलीफ है, जहाँ पे आप केशवानंदा भारती केस देखते हो वहाँ पे आप बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेट करते हो, यानी गलत भी नहीं है क्योंकि इंपॉर्टेंस उसको एक्चुअली उसी केस में मिली थी, बट आपके लिए ये जानना भी जरूरी है कि इंट्रोड्यूस कहाँ हुआ था। How many times have preamble been amended so far? मैंने आपको बोला इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन प्रियम्बल में पहले ये मेंशन नहीं था कि हम सेक्युलर हैं, हम सोशलिस्ट हैं एंड इंडिया में आपको इंटीग्रिटी मिलेगी, ठीक है। तो ये जो तीनों टर्म्स हैं ये हमने किससे लाई थी? Forty second constitution amendment act 1976 से। तो इसको एक बार अमेंड किया था एंड ये तीन वर्ड्स जो है इसमें ऐड किए थे, ठीक है। तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि इंडिया पहले सेक्युलर नहीं था? इंडिया पहले भी सेक्युलर था, क्योंकि जो, अ, राइट टू फ्रीडम है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, फंडामेंटल राइट आर्टिकल 25 टू 28, वो आपको पहले भी मेंशन थे, ठीक है। फिर कुछ कम्युनलिज्म को थोड़ा काउंटर करने के लिए, कम्युनल टेंडेंसी जो कंट्री में हो रही थी उसको काउंटर करने के लिए इंदिरा गांधी ने ये सेक्युलर वर्ड जो है इसमें ऐड किया। एंड वेलफेयरिस्ट मेजर्स के लिए, क्योंकि सोशलिस्ट में क्या होता है आपको गवर्नमेंट के अंडर सारा होता है, ये मैंने आपको पहले भी बताया, ये हमने चीज़ डिस्कस की है स्पेशलाइजेशन में भी और, अ, पॉलिटी के लेक्चर्स में भी। सोशलिज्म में क्या होता है, सोशलिस्ट कंट्रीज कौन सी होती है जहाँ पे स्टेट कंट्रोल ज़्यादा होता है, उनका ये बोलना है वो स्टेट इसलिए कंट्रोल करती है ताकि वेलफेयर एंड प्रॉफिट जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए सब लोगों में। तो उस वेलफेयरिस्ट मेजर्स की वजह से सोशलिस्ट वर्ड ऐड किया गया। एंड इंटीग्रिटी, क्योंकि हर साइड से डिमांड हो रही थी, कोई कह रहा था हमें लैंग्वेज के बेसिस पे इंडिया से अलग करो, किसी को रीजन के बेसिस पे इंडिया से अलग होना था, किसी को रिलीजन के बेसिस पे अलग होना था। तो इन सारी चीज़ों को to put a full stop to all these, uh, divisive tendencies, Indira Gandhi ने क्या किया, ये प्रियम्बल में लेके आई कि हमारे अंदर इंटीग्रिटी है, that means we have got unity, हमें अनडिवाइडेडनेस है, हमें कोई अलग नहीं कर सकता है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो कितनी बार इसको अमेंड किया गया था? एक बार। Which of the following case stated that preamble is not a part of constitution? ये किसने कहा था? बेरुबारी केस ने। LIC case and Kesavananda Bharati case ने कहा था कि yes it is a part of constitution. Which of the following statement regarding preamble is wrong? अब हमें देखना है गलत कौन सी है, तो कीवर्ड इसमें क्या है? रॉन्ग, ये आप ध्यान से पहले देखोगे। Preamble is justiciable in nature. Justiciable क्या होता है? That means it can be enforced by court, कि अगर आपका कोई भी ऐसी आपके अगेंस्ट कोई भी चीज हो जाती है आपकी कंट्री में, आपकी स्टेट में, जो अगेंस्ट होगी ideal of principle, for example equality के अगेंस्ट हो जाएगी, ऑल्दो आप फंडामेंटल राइट लेके भी अप्रोच कर सकते हो कोर्ट को, लेकिन आप प्रियम्बल को लेके अप्रोच नहीं कर सकते क्योंकि नॉन जस्टिसेबल है इन नेचर, तो ये गलत है। It is not a part of constitution, ये भी गलत है क्योंकि एलआईसी और केशवानंदा भारती केस में क्या गा-, कहा गया था कि it is a part of constitution. Preamble gives power to legislature to make laws on these things and it prohibits the power of legislature to make laws on these subjects. तो ये दोनों भी गलत है क्योंकि जब मैंने आपको प्रियम्बल पढ़ाया तो मैंने आपको कहा ना ये सोर्स ऑफ पावर है।
ना ये प्रोहिबिट करता है पावर को ऑफ लेजिस्लेचर। ठीक, दैट मीन्स अगर इक्वालिटी की बात प्रियम्बल में हुई है तो, लेकिन इसमें इक्वालिटी की बात हुई है लेकिन ये नहीं बोला है फिर आप राइट टू एजुकेशन एक्ट लेके आओ, आप कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लेके आओ और आर्टिकल 21 ए से एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बनाओ। वो सोर्स आपको प्रियम्बल नहीं देता है, वो लेजिस्लेचर का काम है। प्रियम्बल में बस एसेंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कैप्चर है, ये हम इंटरप्रेट करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन के अलग अलग प्रोविजंस को प्रियम्बल को कंसल्ट कर सकते हैं। और ये प्रोहिबिट नहीं करता है पावर। जब लेजिस्लेचर राइट टू एजुकेशन लेके आया आर्टिकल 21 ए से, तो प्रियम्बल से उसको प्रोहिबिट नहीं किया गया कि आपने प्रियम्बल में ये नहीं मेंशन था एजुकेशन के बारे में अलग से, तो आप क्यों ये लेके आए, तो वो भी नहीं हो सकता। तो हम बोलते हैं ना ये सोर्स ऑफ पावर है, ना ये सोर्स ऑफ प्रोहिबिशन है लेजिस्लेचर को कोई भी लॉ बनाने के लिए। ठीक है, तो ये सारे गलत है। आंसर क्या होगा इसका? All are wrong, all the statements are wrong. The idea of Indian constitution was put forward by M N Roy. ये आपके कम्युनिस्ट थे एंड बाद में एक बहुत बड़े फाउंडिंग मेंबर भी थे आपके कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बड़ी पॉलिटिकल पार्टी थी जो कब फॉर्म हुई थी इंडिया में? 1925 में। Which of the following words were related to preamble by were added to preamble by 42nd Constitutional Amendment Act 1976? तो कौन से थे आपके? Socialist, secular and integrity. What is the correct sequence of words mentioned in preamble? तो कभी आपको ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं कि करेक्ट सीक्वेंस बताओ प्रियम्बल में क्या मेंशन्ड है। प्रियम्बल की पिक्चर मैंने आपको दिखाई थी वीडियोस में, आप वहां से भी देख सकते हो। नेट पे सिंपल आप गूगल कर लो प्रियम्बल, तो आपको इमेजेस में प्रियम्बल की कॉपी सामने आ जाएगी। तो उसकी करेक्ट सीक्वेंस है justice, equality, liberty and fraternity. ठीक है, तो जहां पे लिबर्टी मेंशन्ड है वहां पे और एक पॉइंट देख लो, हमें किस किस चीज की लिबर्टी दी जाती है। Liberty of thought, liberty of expression, liberty of belief, liberty of freedom and liberty of worship. ठीक है, तो इसको आप याद रख सकते हो T E B F W करके, इसी सीक्वेंस में याद रख लेना, T E B F W करके। तो इस वजह से भी हम बोल सकते हैं कि ऑल दो सेक्युलर वर्ड ऐड नहीं था, लेकिन प्रियम्बल में ये चीजें मेंशन थी पहले से, बिलीफ, फ्रीडम, वर्शिप वगैरह। ठीक है, Which of the following word was not mentioned in original preamble? इसमें से कौन सा मेंशन नहीं था? ये अभी हमने देखा, democratic yes, republic yes, sovereign yes, secular no. Secular को बाद में ऐड किया गया 42nd Constitutional Amendment Act 1976 से। अब देखो एक एक पॉइंट का मैं कितनी बार आपको रिवीजन करवा रही हूँ, मैं इसीलिए रिपीट कर रही हूँ बार बार ताकि आपका रिवाइज हो जाए। सॉवरेनिटी हमने पढ़ा था अच्छे से, मैंने आपको कहा था सॉवरेनिटी क्या होता है कि हम एक्सटर्नली इंडिपेंडेंट है, दैट मीन्स कोई हम पे बाहर से कुछ इम्पोज नहीं कर सकता अपने लॉज वगैरह, एंड हम इंटरनली सुप्रीम है, दैट मीन्स जो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स भी चलते हैं हमारी कंट्री में वो फोर्स नहीं कर सकते अपने आपकी गवर्नमेंट को कुछ करने के लिए। जैसे आपके खालिस्तान ग्रुप्स हैं या नॉर्थ ईस्टर्न नक्सल ट्राइब्स वगैरह हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको इंटरनली जो है राइट्स या कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट कर सकती हैं, लेकिन इंटरनल सुप्रीमेसी हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन की ही रहेगी, वो हमें ब्रेक नहीं कर सकती, ठीक है। ये मतलब है आपकी सॉवरेनिटी का। तो क्वेश्चन पूछ रहा है हमारी सॉवरेनिटी ब्रिटिश के पास कब तक थी, ठीक। तो फिफ्टींथ अगस्त 1947 को हम इंडिपेंडेंट हुए, फाइन, ठीक है। लेकिन 26 नवंबर 1949 को हमने क्या किया, हमने अडॉप्ट किया अपना कॉन्स्टिट्यूशन, जिस कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या फाइनली डिक्लेयर किया कि हाँ आप फ्री हो, उस चीज़ पे एक स्टैंप लग गई, और उस कॉन्स्टिट्यूशन को हमने फोर्स में लाया 26 जनवरी 1950। तो आप बोल सकते हो जब तक ये फोर्स में ना आया कॉन्स्टिट्यूशन तब तक हमारी जो एक्सटर्नल सॉवरेनिटी थी वो किसके पास थी, वो ब्रिटिश क्राउन के पास थी, ब्रिटिश क्वीन के पास थी। और हम फुल्ली सॉवरेन कब हो गए, 26 जनवरी 1950, जब हमने कॉन्स्टिट्यूशन को कंप्लीटली क्या किया, फोर्स में लाया, उसको अप्लाई किया। ये क्वेश्चन है थोड़ा conceptual related. Which of the statements best describes Indian constitution? It is unitary in character, मतलब सेंट्रल है कैरेक्टर में नहीं, ऑल्दो सेंटर के पास काफी पावर्स है, लेकिन मैंने आपको फेडरलिज्म में बताया, एक्सप्लेन किया कि कैसे डिवीजन ऑफ पावर्स भी होता है और सेंटर एंड स्टेट जो है उनके पास अपने अपने पावर्स हैं रूल करने के लिए, ठीक है। तो यूनिटरी नहीं है, यूनिटरी होता है जिसकी, जिसमें सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी ज्यादा होती है। दैट मीन्स अगर यूनिटरी होता इंडिया तो दिल्ली के पास सारे पावर्स होते, स्टेट के पास नहीं होते, पर ऐसा नहीं है, हमारे पास स्टेट के पास अपने अपने खुद के पावर्स हैं। It is impossible to amend the constitution, ये भी गलत है। ऑल्दो इट इज डिफिकल्ट कुछ केसेस में, लेकिन कुछ केसेस में हम सिंपल मेजोरिटी से भी इसको अमेंड कर सकते हैं, कुछ केसेस में स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, एंड कुछ केसेस में special majority plus ratification of half of the states, ठीक है। दैट मीन्स ऑल्दो कोई केस काफी डिफिकल्ट है इसको अमेंड करना कॉन्स्टिट्यूशन को कुछ केसेस में, लेकिन कुछ केसेस काफी सिंपल भी हैं, तो इम्पॉसिबल वर्ड जो है यहाँ पे वो गलत होगा। इट ऑफर्स डुअल सिटीजनशिप नहीं, आपके पास सिंगल सिटीजनशिप है इंडिया की, ऐसा तो नहीं है ना आप बोलोगे मैं अपनी स्टेट का भी सिटीजन हूँ और मैं इंडिया का भी सिटीजन हूँ, वो डुअल सिटीजनशिप होता है, वो हमारे पास नहीं है, हमारे पास सिंगल सिटीजनशिप है। तो इसका आंसर क्या होगा, C, it is a blend of flexibility and rigidity, क्योंकि कोई चीज़ आप बहुत ईजी से इसको चेंज कर सकते हो जो आप सिंपल मेजोरिटी जिनके लिए चाहिए, और कुछ चीज़ें काफ़ी डिफिकल्ट हैं चेंज करना। Mark the incorrect ones. Fundamental rights part 4 नहीं है, किस पार्ट में आता है, part third of the constitution. Fundamental duties part third no, ये आपका पार्ट फोर्थ ए में आता है। And DPSP part second no, ये आपका पार्ट।
फोर्थ में आता है, ठीक है। Part fourth A is your fundamental duties and part fourth is your DPSP. Fundamental right is your part third. तो इसका क्या आंसर होगा? All are wrong. What is the minimum age for right to vote? Universal adult franchise जिसको बोलते हैं वो आपका क्या है? 18। एंड वो 18 हमने किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से लाया था वो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा। Sixty first constitutional amendment act 1988 से क्या किया गया था, जो वोटिंग एज थी उसको रिड्यूस किया गया था 21 से 18 तक। तो इसका आंसर होगा बी। एंड करंटली आपकी 18 है। Which of the following statement is true regarding federalism? Federalism में मैंने आपको दो चीजें कही थी, आपकी दो गवर्नमेंट चलती हैं, एक आपकी यूनियन गवर्नमेंट है एंड आपकी स्टेट गवर्नमेंट है, प्लस यूनियन लेवल पे भी एंड स्टेट लेवल पे भी आपको डिवीजन ऑफ पावर देखने को मिलेगा, डिवीजन ऑफ पावर, ठीक है। तो ये है आपका फेडरलिज्म का बेसिक। अब क्वेश्चन क्या कहता है कि it makes the constitution unitary? No. देखो यूनिटरी हमने ऊपर भी एक जगह लिखा, अगर आपने वहां पे वो क्वेश्चन आपको नहीं आता है फिर यहाँ पे रिपीट हो रहा है तो जल्दी में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करना। ये क्वेश्चन यहाँ पे ये लाइन लाने का यही मतलब था स्टेटमेंट इसमें इंक्लूड करने का, कि कभी-कभी एक क्वेश्चन कुछ ऐसा होता है वो अगर आपको नहीं भी आता हो लेकिन दूसरा क्वेश्चन इस तरीके से पूछा होता है आपको वो क्वेश्चन भी क्लियर हो जाता है। तो इसीलिए जल्दबाजी नहीं करना अटेम्प्ट करने में questions. The word federation is nowhere mentioned in the constitution. True, federation जो है ये कहीं पे मेंशन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, क्योंकि आर्टिकल 1 जो है आपका वो कहता है India that is Bharat, it is a union of states. तो फेडरेशन वर्ड एज इन कहीं पे मेंशन नहीं है, ये सही बात है, ठीक है। बी देखते हैं, Indian states enjoy the sovereign powers with some exceptions. ठीक है, स्टेट के पास सॉवरेन पावर्स हैं, वो खुद अपनी मर्जी से रूल कर सकते हैं, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे हमने नेशनल इमरजेंसी वगैरह में देखा था, तो वो अलग बात है एक्सेप्शंस की, लेकिन सॉवरेन पावर्स हैं स्टेट के पास अपना रूल करने का, उनके पास उनको वो हक दिया गया है, इसीलिए बोला जाता है डिवीजन ऑफ पावर भी है हमारा एंड हमारा फेडरल कैरेक्टर है। तो ये भी फेडरलिज्म डिपिक्ट करता है। It talks about division of power between union and states, ये भी ठीक है। तो इसमें गलत क्या है? It makes the constitution unitary, ठीक है। अब अगर आपको ये सारी चीजें बी सी डी नहीं पता है, आपको इस क्वेश्चन में सिर्फ ये पता है कि it makes the constitution unitary. अब आप इसके ऑप्शंस देखो कैसे बनाए मैंने। ए आपको पता है गलत है, ए इसमें भी आता है, सी में भी है, डी में भी है, तो पहले ए को एलिमिनेट करो, तो वहां क्या बच गया बी। फिर आपको ये ऑप्शंस पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। तो जो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनमें ये फायदा आ सकता है, आप आसानी से एलिमिनेट कर सकते हो अगर आपको एक कोई ऐसी स्टेटमेंट पता हो जो कॉमन दी हुई है ऑप्शंस में, एंड ऐसा होता भी है, उन्हें जान के कुछ कॉमन दिया होता है ताकि कोई कोई क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा ईजी हो जाए सॉल्व करने के लिए।
Doctrine of separation of power implies, separation of power ये क्या बोलता है कि state remains equidistant from all religions, नहीं, ये आपका सेक्युलरिज्म का कॉन्सेप्ट है। Central and state laws are to be kept separate, नहीं, ये कोई एज सच कोई गिवन कॉन्सेप्ट नहीं है, इम्प्लिसिट है कई जगह पे, लेकिन एज कोई सेपरेट कॉन्सेप्ट नहीं है। Parliament and state legislative assemblies function independently, वो हमें पता है, लेकिन वो सेपरेशन ऑफ पावर्स में एज इन नहीं है। सेपरेशन ऑफ पावर में स्पेसिफिकली क्या, किसको हम बोलते हैं? Power of three organs of the state, three organs of the government, जो कौन से ऑर्गन्स होते हैं? लेजिस्लेटिव, जो लॉ मेकिंग है, executive law implementing and judiciary आपकी। ये मैंने चीजें आपको पहले लेक्चर में एक्सप्लेन की थी, legislative, executive, judiciary, I guess पहले या दूसरे लेक्चर में। They should be kept separate from each other, ये होता है आपका doctrine of separation of powers, ठीक है। अब देखो कई बार क्या होता है, ये एक थोड़ा गेस वर्क है कि अगर कोई क्वेश्चन आए, ठीक है, आपको उसका कुछ भी नहीं पता हो, कुछ भी नहीं पता हो उस केसेस में, 1 2 3 4 स्टेटमेंट्स हो, लेकिन आपको तुक्का मारना ही मारना है उसमें कि आपको है कि नहीं ये वाला क्वेश्चन मैं अटेम्प्ट करना चाहता हूँ, आप चाहते हो कि आप उसमें तुक्का मार लो, तो यूजुअली जो स्टेटमेंट थोड़ी बड़ी होगी और जिसमें थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेनेशन दिया होगा, इनकेस आपको कुछ भी नहीं पता है तो गो विद that. अगर आपको बिल्कुल ही वाइल्ड गेस, जिसको ब्लाइंड गेस बोलते हैं ना, तो ब्लाइंड गेस उस स्टेटमेंट के साथ करना जो थोड़ा एक्सप्लेन करके दी हो, क्योंकि ऐसा मुझे लगता है मेरे अपने एक्सपीरियंस से क्वेश्चन सॉल्व करने के कि वो फालतू में कोई एक लाइन में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं डालेंगे जब तक वो लाइन करेक्ट ना हो। तो काफ़ी केसेस में सही भी हुआ है, काफ़ी में गलत भी हुआ है, तो आगे फिर आपकी किस्मत है, लेकिन ये रूल आप कहीं पे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे इसीलिए three organs of the government, फिर मैंने इनको ब्रैकेट में ऐसे करके लिखा था ताकि मैं ये पॉइंट आपको बता सकूँ। Parliamentary form of government as followed in India is based on the principle of, तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या चलती है? Coordination, cooperation, strict separation of power नहीं, सेपरेशन ऑफ पावर है लेकिन चेक्स एंड बैलेंसेस हैं। अगर कोई लॉ और एक्ट गवर्नमेंट लेके आती है, पार्लियामेंट लेके आता है, तो फिर जुडिशरी ओवरलुक करती है ना कि कहीं पे वो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ तो नहीं जा रहे। That means जो चेक है, चेक्स एंड बैलेंसेस वो है अपनी जगह, ऑल्दो इंटरफेयर नहीं करना है एक दूसरे के काम में, लेकिन ऐसा नहीं है एग्जीक्यूटिव अपनी मनमानी करे, लेजिस्लेटिव अपनी मनमानी करे, एक दूसरे पे वो नजर भी रखेंगे। कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म, ये मैंने आपको किसमें कहा था कि इंडिया में क्या फॉलो होता है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, कि स्टेट्स कॉपरेशन में काम करेंगे। फिर एक साल नरेंद्र मोदी ने कहा था आप कोऑपरेटिव की जगह कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म लेके आओ और अपने आप को बेटर करो सारे इंडिकेटर्स में। सुपीरियॉरिटी ऑफ पार्लियामेंट, हमारे यहाँ सुपीरियॉरिटी ऑफ पार्लियामेंट नहीं होती, हमारे यहाँ सुपीरियॉरिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन होती है, ठीक है। तो इसका आंसर मैंने आपको पहले ही जब हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पढ़ा था फीचर्स वाले वीडियो में, वहां पे एक्सप्लेन किया है, it is coordination and cooperation. आप कुछ इमरजेंसी के देखते हैं। Financial emergency comes under which article? 360, ठीक है। 352 आपका नेशनल इमरजेंसी रिलेटेड है। 356 आपका प्रेसिडेंट्स रूल रिलेटेड है।
And 300 is your legal right जो आपके प्रॉपर्टी के रिलेटेड है, ठीक। National emergency on the ground of war और external aggression और armed rebellion comes under which article? तो नेशनल इमरजेंसी इन बेसिस पे किस आर्टिकल के अंडर आती है? आर्टिकल 352 जो मैंने अभी बताया। 356 और 365 दोनों प्रेजेंट रूल से रिलेटेड हैं। 365 किस केस में है? अगर स्टेट जो है वो सेंटर के डायरेक्शंस पे नहीं चलेगी। एंड 356 किस केस में है? अगर जो कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी है उसका ब्रेकडाउन हो जाए स्टेट में, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग अगर स्टेट काम नहीं करेगी तो उस केस में क्या आ जाता है? 356। And 360 is your financial emergency. फिर द टर्म इंटरनल डिस्टर्बेंस जो है it was replaced by armed rebellion using which constitutional amendment act? इसका आंसर है forty fourth constitutional amendment act 1978, ठीक है। तो फिफ्टी सेकेंड किससे रिलेटेड है आपके? डिफेक्शन से, एंटी डिफेक्शन शेड्यूल 10। फोर्टी सेकेंड किससे रिलेटेड है आपके? Secular social and integrity. And first constitutional amendment act किससे रिलेटेड है आपके? लैंड रिफॉर्म्स शेड्यूल 9, ठीक है। तो forty four constitutional amendment act जो है वो उससे इंटरनल डिस्टर्बेंस को चेंज करके आर्म्ड रेबिलियन लाया था। आर्म्ड रेबिलियन हो गया जब एक साइड से गवर्नमेंट है और दूसरे साइड से जो पार्टी है वो भी इक्वली वायलेंट है, उनके पास भी आर्म्स वगैरह गन्स ये सब चीज़ें हैं लड़ाई करने के, तो इंटरनल डिस्टर्बेंस को ये रिप्लेस किया गया था, क्योंकि इंटरनल डिस्टर्बेंस कई तरीकों की हो सकती है, नॉर्मल इंटरनल डिस्टर्बेंस भी हो सकती है और आप हर बात पे नेशनल इमरजेंसी नहीं लेके आ सकते हो, इस वजह से इसको रिप्लेस किया गया था, ठीक है। तो ये रहा आपके थर्टी क्वेश्चंस। आई होप इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा रिविजन हुआ होगा। एक होलसम सेशन था ये जिसमें काफ़ी ज़्यादा आपको मैंने रिवाइज करवाने की कोशिश की। मैं रिविजन सीरीज अलग भी लेके आऊँगी, लेकिन आई होप इसमें आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई हों। तो अब हमारा नेक्स्ट इसमें बचता है फंडामेंटल राइट्स, एंड वो हम जल्दी स्टार्ट करेंगे। Till the time upload next video, bye bye, take care, have a great day.